हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और इस वीडियो के अंदर मैं आज स्क्वायर ऑफ के बारे में बताऊंगा। काफ़ी सारी क्वेरी आ रही थी मेरे पास कि वो एक टाइम पे स्क्वायर ऑफ करना चाहते हैं मार्केट के अंदर, उनकी काफ़ी सारी पोजीशन ऑन होती ओपन होती है और वो सारी की सारी का, काटना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि हाँ ऑटोमेटिक बॉट स्क्वायर ऑफ कर दे। तो उसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये चीज़ मैंने पहले बहुत पहले ही बना दी थी पर लोगों को पता नहीं उसका यूज़ कैसे करते हैं। काफ़ी लोग काफ़ी चीज़ों को जानते हैं तो वो ईजिली यूज़ कर पा रहे हैं। तो आज मैं आपको थोड़ा सा डीपली बताता हूँ। एज ए एग्जाम्पल आप देख सकते हो कि मेरी यहाँ पर zerodha के अंदर मैं आपको दो एक्सचेंज पे बताऊंगा, ये Fyers पे, zerodha पे, एलेक्स ब्लू, samco और कोई भी अदर एक्सचेंज है आप उन पे ईजिली कर सकते हैं, सेम वे ही होगा। तो पहले आप देख लीजिए Fyers के अंदर मेरी चार पोजीशन ऑन है, एस बी आई के अंदर तीन quantity, O N G C, I O C, GAIL. तो अब मुझे क्या करना है, सबसे पहले आपको आ, करना क्या है, देखो आप स्क्वायर ऑफ करना चाहते हो, it's mean कि आपको बॉट कनेक्ट करना आता है, ऑर्डर लगाने आते हैं, बट आप स्क्वायर ऑफ नहीं कर पा रहे थे। तो मैंने आपको ये चार पोजीशन दिखाई। तो ये इंडिकेटर है, इंडिकेटर का नाम है alerts with with signify candle. तो ये आप अपने अलर्ट्स के अंदर सर्च करोगे। एज ए एग्जाम्पल मैं यहाँ गया अलर्ट्स बॉक्स, क्या कहते हैं इंडिकेटर पैनल पे, और मैंने यहाँ सर्च करा अलर्ट्स विथ सिग्निफाई, तो ये नंबर वन पे आपको ये शो हो रहा है। तो ऐसे इतना ही सर्च करके आपको शो हो जाएगा। इसे बस चार्ट पे ऐड कर लेना। ओपन इंडिकेटर है, इस इंडिकेटर की मैं एक्सेस नहीं देता, ये ऑटोमेटिक ओपन है। आप इसे जैसे चार्ट पे ऐड करोगे ये आपके सामने शो हो जाएगा। जैसे आपके चार्ट पे शो होता है, मैं अभी अपनी कैंडल सिंपल कर लेता हूँ। तो आपको करना क्या है, आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि आपको एक मिनट का टाइम फ्रेम खोलना, कोई भी चार्ट हो डजेंट मैटर, आप एक मिनट का टाइम फ्रेम खोलोगे, मैंने जैसे पहले खोल रखा है, उसके बाद इस इंडिकेटर को अप्लाई कर दोगे। तो मैंने पहले से चार्ट में ऐड कर रखा था, बस इसे ऑन कर दिया जिससे कि आपको ये शो नहीं लगे। तो ये चार्ट पे अप्लाई हो रहा है, नहीं ले रहा था ये ये इंडिकेटर चार्ट पे अप्लाई हो गया। तो आप देख सकते हो इसके अंदर क्या होता है कि जो अलर्ट्स हैं वो जब आते हैं वहां पर लिखा आता है अलर्ट्स here. तो इसके अंदर आप अपना टाइम सेट कर सकते हो। एज ए एग्जाम्पल के लिए मैं इंडिकेटर के सेटिंग पे गया, यहां पर मैंने फिफ्टीन डाल रखा, फिफ्टीन का मतलब तीन बजे। एज ए एग्जाम्पल अभी जो टाइम हो रहा है वो अगर हम स्क्रीन पे देखेंगे दो बज के बीस मिनट हो रहा है, और मैं चाहता हूं कि मेरा दो बज के चौबीस मिनट पे सारे ऑर्डर एग्जिट हो जाए जो zerodha के हैं। तो मैं आपको वन बाय वन करके दिखाऊंगा। पहले हम क्या करते हैं, इंडिकेटर की सेटिंग पे जाते हैं, दोबारा से इंडिकेटर की सेटिंग पे गए और यहां पर हमने करा दो बज के, it's mean चौदह बज के चौबीस मिनट, चौबीस मिनट कर देता हूं मैं, तेईस मिनट कर देता हूं, दो मिनट वैसे। तो अब क्या होगा कि आप देखोगे पिछले दिन भी यहाँ पर अगर कैंडल पे ले जाओगे तो नीचे आपको टाइम शो हो रहा होगा चौदह बज के तेईस मिनट पे कल ये अलर्ट्स आया था। तो अब हमें बस ट्रिगर कराना है। ट्रिगर कराने के लिए हमें करना क्या है वो दिखा देता हूं मैं आपको। सेंटेक्स पेज पे जाना है, सेंटेक्स पेज पे चलते हैं, हम इस पे क्लिक कर लेते हैं। तो अभी हम zerodha का सेंटेक्स बनाएंगे। यहाँ दो तरीके से ट्रिगर करा सकते हो। ये जो ऑर्डर लगे वो रेगुलर ऑर्डर लगे, रेगुलर ऑर्डर एग्जिट करने के लिए आप इस पे क्लिक करोगे, कोई भी रेगुलर ऑर्डर उसे एग्जिट करने के लिए रेगुलर एग्जिट पे क्लिक करोगे। अगर वो कवर एंड ब्रैकेट है तो then आप इससे उसका इसका यूज करोगे कैंसिल एंड एग्जिट पोजीशन का, पर अगर वो रेगुलर है तो आपका इस, इसका यूज करोगे। अब यहाँ दो ऑप्शन है आपके पास, एक ऑप्शन है कि आप सारों को एक ही अलर्ट्स में टारगेट करना चाहते हो और एक ऑप्शन है कि पर्टिकुलर में एक ही चीज को एग्जिट करना चाहता हूँ, स्क्वायर ऑफ करना चाहता हूँ। तो मैं दोनों करके दिखाऊंगा आपको। तो हम चलते हैं इधर कोड पे और मैं यहाँ पर डाल देता हूँ एस बी I N और ये एस बी I N आ गया। मैंने जनरेट कोड करा, कॉपी करा, मेरी ये पे पहले से कनेक्ट है। तो अब मैं इधर जाता हूँ और ये कैंडल कितने बजे की, तीन बज के बीस तीन बज के इक्कीस मिनट की कैंडल है, आपको नीचे टाइम दिख रहा होगा और मैं टाइम देख लेता हूँ, हाँ तीन बज के बाईस मिनट आने वाला है। तो हमें बस अलर्ट्स लगाना है। अलर्ट्स लगाने के लिए क्या करना है, इस वॉच के आइकन पे क्लिक करना है, इंडिकेटर का नाम जो है अलर्ट्स विद सिग्निफाई कैंडल वो सेलेक्ट करना है, अलर्ट्स आ जाएगा, अलर्ट सेलेक्ट करना है, वंस पर वार कर देना है। वंस पर वार कर दोगे तो बाय डिफॉल्ट ये आपको एक महीने तक रोज जो भी आपने टाइम सेट करा है उस टाइम पे अलर्ट्स देगा। अगर आपने कोड डाल रखा होगा तो आपकी सारी पोजीशन क्लोज हो जाएगी। तो अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ क्लोज। एज ए एग्जाम्पल आप कुछ भी लिख सकते हो, मैं लिख देता हूँ एस क्यू लिख देता हूँ, स्क्वायर ऑफ हो गया, इंटर मार के ये कोड डाल दिया। अभी जो हमने सेंटेक्स बनाया वो ओनली फॉर पर्टिकुलर ऑर्डर का बनाया है कि भाई हमारा एस बी आई he square of हो इस टाइम पे। आप टाइम अपने हिसाब से कुछ भी डाल सकते हो। मैं इसे इधर जाके इसे सेव कर देता हूँ। सेव करने के बाद, क्रिएट करने के बाद आपको दिखेगा मेरा अलर्ट्स ये बन गया है। अब ये क्या करेगा, एक मिनट के टाइम फ्रेम में बना, जैसे ही नौ बज के चौदह बज के चौबीस मिनट की कैंडल बनेगी, ये अभी कौन सी चल रही है, चौदह बज के तेईस तेईस मिनट की कैंडल बनेगी, वैसे ही मेरा ये एस बी आई का ऑर्डर एग्जिट कर देगा। अभी आपको लाइव दिखा देता हूँ और यहाँ पर अलर्ट्स आ जाएगा। हम वेट करते हैं अलर्ट्स का, तो अभी आने वाला है। ये आया, ये देखिए चौदह बज के तेईस मिनट हुए, अलर्ट्स आया। अगर हम यहाँ जाएंगे तो मेरी पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर दी। तो इस तरीके से आप स्क्वायर ऑफ करा सकते हो। ये जो मैंने बताया था पर्टिकुलर एक सिंबल का बताया था कि आप पर्टिकुलर किसी चीज को टारगेट कर रहे हो, बट आप चाहते हो भाई सारी की सारी कैंसिल हो जाए रेगुलर ऑर्डर की, तो आपको क्या करना पड़ेगा, दोबारा इधर आना पड़ेगा, दोबारा इस पर क्लिक करना पड़ेगा। हम दोबारा डबल क्लिक कर देते हैं, एग्जिट पोजीशन पे क्लिक करना पड़ेगा। आपको सिंबल का नाम ही नहीं डालना, बस जनरेट कोड कर देना है। ये कोड बन के तैयार हो गया, कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आप अपने एस बी आई पे जाओगे। सबसे पहले फिर से हम टाइम सेट करेंगे, तो टाइम सेट कर देते हैं हम फटाफट, इंडिकेटर ओपन करके कोशिश करते हैं कि ये कितना तेईस चौबीस, हाँ मैं फटाफट इसको चौबीस कर देता हूँ और अलर्ट्स बना देता हूँ। मैंने ये सेव कर दिया, फटाफट चौबीस पे अलर्ट्स बना देते हैं हम। तो इधर गए, दोबारा से इंडिकेटर का नाम लिया, क्लोज एयर लिया, वंस पर बार लिया और इधर मैंने ये कोड डाल दिया।
आपके सामने फटाफट डाल दिया, तीन सेकंड बच रहे हैं। तो जैसे चौबीस बचेंगे, मतलब तेईस दो बज के चौबीस मिनट होंगे, मेरे सारी पोजीशन क्लोज। ये था सारे ऑर्डर को एग्जिट करने का। इस तरीके से आप अपना टाइम सेट करके तीन बजे या तीन पंद्रह पे, तीन बीस पे, आप जो भी चाहते हो जब ऑर्डर एग्जिट करवा सकते हो। ऐसा नहीं है आप एग्जिट करा सकते हो, स्क्वायर ऑफ करा सकते हो, आप इसके अंदर बाय का कोड भी डाल दोगे तो उतने बजे वो बाय कर लेगा। मतलब मेन थिंग is syntax, आप जो सेंटेक्स डालोगे वो चीज ये करेगा। डजेंट मैटर कि ये आप स्क्वायर ऑफ डालोगे तो स्क्वायर ऑफ ही करेगा इंडिकेटर, भाई ये अलर्ट्स दे रहा है, अलर्ट्स के अंदर जो कोड डालोगे वो चीज वर्किंग होगी। तो मैंने आपको zerodha पे दिखाया, यही चीज अब मैं आपको Fyers पे दिखा देता हूँ। Fyers के अंदर अभी मैंने दो पोजीशन ले रखी है, एक आई ओ सी और एक एस बी आई, दोनों डेमो पोजीशन है। एक पोजीशन और ले लेता हूँ मैं आपके सामने, ये ले लेता हूँ मैं गेल में, जिससे कि मैं आपको दिखा सकूँ। एक गेल के अंदर भी पोजीशन ले लेता हूँ बाय की, और ये मैनुअल ले रहा हूँ, आपका बोर्ड से लेना है। मैं मैनुअल इसलिए ले रहा हूँ कि मैं इधर आपको बोर्ड से स्क्वायर ऑफ करना दिखा रहा हूँ। तो यहाँ हमारी तीन पोजीशन आ गई, आप देख सकते हो। अब मैं क्या करूंगा, अपने सेंटेक्स पेज पे जाऊंगा, Fyers पे डबल क्लिक करूंगा। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेंटेक्स अपेयर होंगे, मैं इस पे रेगुलर पे क्लिक करूंगा। यहाँ पर अगर मैं किसी चीज को पर्टिकुलर टारगेट करना चाहता हूँ तो मैं उसका नाम डालूंगा। तो मैं नाम डाल देता हूँ S B I N, S B I N, क्यों मैं एस बी आई को टारगेट करना चाहता हूँ, एन एस सी। इस जो जो आपको ऑप्शन दे रहे दिए जाते हैं उन सबको फिल करना है आपको। ये मैंने कॉपी करा, कॉपी करने के बाद मैं अपने इधर इंडिकेटर पे आया, तो अभी जो टाइम हो रहा है वो बज रहे हैं चौदह बज के पच्चीस मिनट। तो अभी हम पहले इंडिकेटर को सेट करते हैं, चौदह बज के पच्चीस मिनट हो रहे हैं, चौदह बज के छब्बीस मिनट पे हम अलर्ट्स लगा देते हैं। ये मैंने बनाया चौदह बज के छब्बीस मिनट पे, मेरा वो अलर्ट्स बनाया नहीं, मैंने इंडिकेटर का टाइम सेट करा सेटिंग में जाके। अब अलर्ट्स लगा देता हूँ। अलर्ट्स लगाने के लिए वही, अगर मैं अलर्ट्स इसको रखूंगा तो ये हमेशा चौदह बज के छब्बीस मिनट पे मेरी पोजीशन को स्क्वायर अप कर देगा। जो मैं अभी यूज कर रहा हूँ, ये देखिए अलर्ट्स आया। अब यहाँ पर देखिएगा मेरी पोजीशन कट जाएगी। तो हम वेट करते हैं कटने का। ये देखिए कट गई हमारी पोजीशन। ये अभी एस बी आई इसलिए कटी है क्योंकि हमने ओनली फॉर एस बी आई को टारगेट करा है। बट आपके पास पचास पोजीशन है रेगुलर ऑर्डर के अंदर, तो आपको टारगेट नहीं करना, आपको सिंपल सा कोड बनाना है। थोड़ा सा इसके अंदर आपको प्रॉब्लम होगी वो बता दूं। जब आप Fyers, ये ओनली फॉर Fyers में प्रॉब्लम होगी, जब आप Fyers पे डबल क्लिक करोगे और सबको टारगेट करना चाहते हो, रेगुलर एग्जिट पे क्लिक करोगे, तो यहां पर आपको जनरेट कोड करने पे ये कोड आ रहा है। इधर आपने नाम नहीं डाला सेम पहले की तरह, और ना यहाँ आपने एक्सचेंज सेलेक्ट करा, कोड आ रहा है। बट यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये टी एस आ रहा है, आपको इसे रिमूव करना पड़ेगा मैनुअली। तो मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ और आपके सामने एक फाइल लेके आता हूँ मैं, जहाँ पर मैं इस कोड को आपको पहले दिखा देता हूँ। इधर गया, इस कोड को डाला। अब इस कोड के अंदर क्या करना है आपको, ये कोमा जो है, कोमा से आपको चलते जाना है चलते जाना है और इस कोमा तक रिमूव कर देना। आप एक बार कोड को देख लो, मैं जूम करके भी दिखा दूंगा। ये कोड इस तरीके से बन जाएगा। अगर आपको सारे के सारे रेगुलर ऑर्डर एग्जिट करने, मैंने कॉपी कर लिया और इन फ्यूचर ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा कि आपको जैसे zerodha का जनरेट होके मिला है वैसे ये भी जनरेट होके मिल जाएगा, बट अभी के लिए आप ये कर सकते हो। अब हम TradingView के अकाउंट पे आए तो अभी हम टाइम देखते हैं, टाइम बज रहा है चौदह बज के सत्ताईस मिनट और हमारे पास अभी एक मिनट है। तो हम फटाफट इंडिकेटर का टाइम जाके सेट करते हैं कि भाई हमें चौदह बज के सत्ताईस मिनट हो रहा है, अट्ठाईस मिनट पे हमारे को अलर्ट्स आना चाहिए। तो अट्ठाईस मिनट पे हमने पहले तो इंडिकेटर सेट करा, अब अलर्ट्स लगाना हुआ, अलर्ट्स पे गए, इंडिकेटर का नाम लिया और अलर्ट्स हेयर सेलेक्ट करना आपको बाय डिफॉल्ट ये आता है, वंस पर बार कर दिया। और वंस पर बार का मतलब है कि हर दिन चौदह बज के अट्ठाईस मिनट पे अलर्ट्स आएगा। यहाँ मैंने जो भी टाइप करना था वो कर दिया, ए टू जेड इंटर मार के मैंने ये कर दिया। ये ए टू जेड इसलिए टाइप कर रहा हूँ कि यहाँ पर एज अ रेफरेंस आपको दिखे कौन सा अलर्ट है। अब ये क्या करेगा, आप ध्यान से देखना, मेरी दो पोजीशन है यहाँ पर, जितनी भी पोजीशन होती है उनको ये क्लोज कर देता है। अलर्ट्स पे चलते तो देखिए अलर्ट्स आया, अलर्ट जैसे आया हम इधर चलते हैं। अब आप यहाँ देखेंगे एक एक करके दोनों पोजीशन गैप हो जाएगी, आपके सामने गैप हो गई। इस तरीके से आप रेगुलर ऑर्डर को स्क्वायर ऑफ कर सकते हो, या आप पर्टिकुलर टाइम पे चाहते हो कि हाँ ये मैटर नहीं करता चार्ट कौन सा, चार्ट कोई सा भी रहने दो, main thing is time. I I hope आपको समझ आ गया होगा। अब आ जाते हैं कवर ऑर्डर और ब्रैकेट ऑर्डर। कई लोग होंगे जिनको कवर ऑर्डर के जो पोजीशन है वो स्क्वायर ऑफ कर दी होगी या ब्रैकेट ऑर्डर की पोजीशन है वो स्क्वायर ऑफ कर दी होगी। उसके लिए क्या करना है मैं दोबारा से बता देता हूँ। जो सेम प्रोसेस हमने रेगुलर एग्जिट के साथ करी है वो सेम प्रोसेस हमें इस पर क्लिक करना है, इधर सिंबल डालना है, जो भी हमारा सिंबल है। एज एग्जाम्पल के लिए मैंने एस बी I N डाल दिया और एन एस सी डाल के जनरेट करा, ये कोड जनरेट हो गया। इससे क्या होगा कि only for S B I generate होगा। बट अगर मुझे लगता है कि मुझे सबको करना है तो मैं क्या करूंगा कि मैं इस पर डबल क्लिक करता हूं, तो फिर से एक बार मैं कुछ भी जनरेट कर लेता हूं, एस बी I N कर लेता हूं। ये ओनली फॉर Fyers का बता रहा हूं आपको, कवर ऑन ब्रैकेट के लिए जनरेट कोड करा। इस कोड के अंदर भी आपको मॉडिफाई करना होगा। मॉडिफाई क्या करना होगा थोड़ा सा नीचे दिखा देता हूं, क्योंकि हम सबको टारगेट करना चाह रहे हैं। तो हमें क्या करना होगा, यहां से इस कोमा से और बिल्कुल कैंसल तक, यहां तक आप देख सकते हो ये पूरा जो हमने पहले कोड लगाया था, पहले हमारा क्लोज लिखा हुआ था, इसके अंदर थोड़ा सा डिफरेंट है, कैंसल लिखा हुआ है। तो इससे आप एग्जिट कर सकते हो अपने कवर एंड ब्रैकेट ऑर्डर को। ये ओनली फॉर Fyers के लिए था। अगर आप zerodha पे करना चाहते हो, zerodha का बहुत ईजी है, zerodha पे क्लिक करा और सबके ईजी है, बस इसका एक बग से मैं बाद में फिक्स कर दूंगा। आपको इस पर क्लिक करना है और जनरेट कोड कर देना अगर आप सबके करना चाहते हो। इसमें आपको कुछ भी एडिट नहीं करना। बट आप चाहते हो कि किसी पर्टिकुलर स्टॉक को टारगेट करना चाहते हो तो उसका नाम डालना है और जनरेट कर देना है। ऐसे ही अगर आप एलेक्स ब्लू में करना चाहते हो, एलेक्स ब्लू में आपको पता है कि जो सिंबल है वो क्या कहते हैं, ट्रेडिंग सिंबल नहीं, इंस्ट्रूमेंट टोकन है। तो आप जैसे एज एग्जांपल मैं एस बी आई को सबको करना चाहता हूँ तो ये कोड जनरेट होगा। अगर मैं किसी पर्टिकुलर स्टॉक को करना चाहता हूँ, जैसे एस बी आई का कोड तीस पैंतालीस है, तो हमें इस तरीके से जनरेट करना होगा। ये है रेगुलर ऑर्डर के लिए। सेम प्रोसेस वैसे ही कवर ऑर्डर के और ब्रैकेट ऑर्डर के लिए वो इससे होगी। I hope आप समझ गए होंगे। इस तरीके से आप किसी भी ऑर्डर को एग्जिट कर सकते हो किसी भी टाइम पे। अब आ जाते हैं पेपर ट्रेडिंग वालों के लिए। जो पेपर ट्रेडिंग में काम कर रहे हैं तो वो जो लोग काम कर रहे हैं वो भी चाहते हैं कि हाँ भाई हम तीन बजे तीन पंद्रह पे पोजीशन एग्जिट करना चाहते हैं, पर इनके पास आपके पास ये ऑप्शन नहीं होगा कि आप सबको कर पाओ, बट हाँ आप पर्टिकुलर स्टॉक को कर सकते हो। आपको ये कोड उस जो अलर्ट्स हम बना रहे थे जिस इंडिकेटर पे, उस इंडिकेटर पे अलर्ट्स बना के आपको डाल देना है। I hope आपको पता चल गया होगा। Thank you for thank you for watching this video and bye.